हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे nirjala ekadashi या निर्जला ग्यारस की पूजा सामग्री के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Priti corner को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले हम एक थाल ले लेंगे और उसमें ये मैं पीले रंग का कपड़ा ले रही हूँ चौकी पे बिछाने के लिए। आप चाहें तो लाल रंग का भी ले सकते हैं। अब मैंने ये विष्णु भगवान की फ़ोटो ले ली है। अगर आपके पास ये हो तो ठीक है, नहीं तो आप लड्डू गोपाल जी या कृष्ण जी का और कोई भी स्वरूप रख सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने ये चंदन ले लिया है क्योंकि विष्णु भगवान को चंदन का या हल्दी का ही तिलक जो है वो लगाया जाता है। तो आप हल्दी और चंदन दोनों भी ले सकते हैं या फिर कोई एक भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे ये ले लिए हैं जो हमने विनायक महाराज या फिर गणेश जी बना रखे हैं मोली से, सुपारी से, वो ले लिए हैं मैंने यहाँ पे। और ये मैंने ले लिया है रोली और चावल तिलक के लिए। ये मैंने कुछ चावल लिए हैं जिससे अष्टदल कमल बनाएंगे हम और हमारा जो दीप कलश होगा उसमें भी रखेंगे। ये थोड़े से मैंने तिल ले लिए हैं क्योंकि हम तिल से ही कहानी भी सुनेंगे निर्जला ग्यारस की, और भगवान विष्णु को तिल भी चढ़ाए जाते हैं एकादशी पर, उनसे वो बहुत प्रसन्न होते हैं। और अब ये मैंने ले लिया है कलावा, मोली या कलावा ले लेंगे हम यहाँ पे। और ये मैंने देसी घी का दिया ले लिया है, तो इस दिए से तो हम भगवान की आरती करेंगे और ये दिया हम लोग रखेंगे अपने दीप कलश के ऊपर। तो आपको दो दिए लेने हैं, आप चाहें तो देसी घी का लें, चाहें तो तिल के तेल का भी ले सकते हैं। तो आपको दो दिए लेने हैं, एक दीप कलश के लिए और एक भगवान की आरती के लिए। ये मैंने धूप ली है, जो मेरी धूप है ये गोमूत्र से और हवन सामग्री वगैरह से बनी हुई है, तो मुझे हवन सामग्री अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं यही ले रही हूँ। अगर आपके पास हो तो आप भी ये ले लीजिएगा, नहीं तो आप हवन सामग्री और करसी ले लीजिएगा। साथ में हम माचिस ले लेंगे। यहाँ पे मैंने कलश में डालने के लिए कुछ चीज़ें ली हैं, जैसे चांदी का सिक्का, सुपारी और हल्दी। अगर आपके पास चांदी का सिक्का है तो आप भी ले लीजिएगा, नहीं तो आप नॉर्मल जो सिक्के आते हैं वो भी डाल सकते हैं। तो ये कुछ हम सामान लेंगे दीप कलश में डालने के लिए। साथ में हम यहाँ दक्षिणा ले रहे हैं, तो आप दक्षिणा दो जगह लीजिएगा। एक तो आपको भगवान के आगे चढ़ानी है पूजा में, और दूसरी हमें जो है हम मिनसेंगे सामान, वो बायना निकालेंगे, उसमें रख के देनी है। तो यहाँ पे हमने दो जगह दक्षिणा ले लेनी है। और जो हम ये सामान मिनसते हैं वो घर में किसी बुजुर्ग को या बड़ी महिला को दे देते हैं। साथ में यहाँ पर मैं ये एक लोटा जल भी ले लूँगी और आप जब कहानी सुनेंगे तो एक लोटा जल और ले लीजिएगा। यहाँ मैंने ये पांच आम के पत्ते लिए हैं। अगर आपको आम के पत्ते मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मिल रहे तो कोई बात नहीं, आप अशोक के पत्ते भी ले सकते हैं। पूजा में आम के पत्ते और अशोक के पत्ते दोनों ही लिए जाते हैं, तो आपको जो इजीली मिल जाए आप वो ले लीजिएगा। अब हम पूजा के लिए कुछ फूल ले लेंगे। पीले रंग के फूल मिले तो बहुत अच्छी बात है, भगवान विष्णु को प्रिय होते हैं, वरना आप कोई भी ले सकते हैं।
और ये मैंने भोग के लिए लिए हैं पेड़े, ये मैंने घर पर ही बनाए हैं और इसकी वीडियो मैंने चैनल पर डाल रखी है, आप जाके चेक कर सकते हैं। बहुत इजी है ये बनाना और इन्हें व्रत आदि में भी खा सकते हैं। और ये मैंने तुलसा के पत्ते ले लिए हैं, इसी में भोग में ही डाल लिए मैंने दो तीन। तो आप भी जब विष्णु भगवान को भोग लगाएं तो तुलसा जी ज़रूर चढ़ाएं, क्योंकि उन्हें तुलसा अति प्रिय है और तुलसा के बिना उनका भोग कंप्लीट नहीं होता है। और अब यहाँ मैंने ये खरबूजा लिया है। निर्जला ग्यारस वाले दिन खरबूजे की भी विशेष रूप से पूजा होती है और दान भी दिया जाता है। तो मैंने खरबूजा और आम लिया है। आप कोशिश कीजिएगा खरबूजा तो आप ज़रूर लें, और अगर नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, आप कोई भी सीजनल फ्रूट ले सकते हैं। और यहाँ मैंने ये खरबूजा और आम लिया है। और अब ये मैंने एक नारियल ले लिया है, श्रीफल। और ये मैंने एक पंखा लिया है। निर्जला ग्यारस वाले दिन पंखा भी बहुत विशेष बताया गया है, दान किया जाता है, इसका पूजा में रखा जाता है। तो हम यहाँ पे पंखा लेंगे और जेठ के महीने में भी ये पंखा दान करना बहुत शुभ बताया गया है। और निर्जला ग्यारस वाले दिन जो खरबूजा है उसकी मटका और पंखा, इन तीनों की जो है विशेष रूप से पूजा भी की जाती है। और फिर मिनस के इसे या तो घर में किसी बुजुर्ग को दिया जाता है या फिर मंदिर में भी आप दे के आ सकते हैं। तो ये कुछ सामग्री थी जो हमें निर्जला ग्यारस यानी कि nirjala ekadashi वाले दिन चाहिएगी पूजा के लिए। और निर्जला ग्यारस की पूजा विधि की वीडियो और निर्जला ग्यारस की कथा, इन दोनों की भी वीडियो मेरे चैनल पर आ जाएगी। आप प्लीज़ जाके चेक कीजिएगा, ज़रूर देखिएगा। और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं और आपके यहाँ पे nirjala ekadashi की पूजा कैसे की जाती है, प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Priti corner को, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री हरि।